दोस्तों, rama steel tubes limited की बात करें तो यहाँ पे आज देख सकते हो कि ज़बरदस्त तेजी का वातावरण फिर से बना हुआ स्टॉक करेक्ट होकर फिर से दौड़ने को तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे एक जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, rama steel tubes के मर्जर को लेकर यहाँ पे अपडेट है, जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। पूरी डिटेल क्या है, क्या है ये पूरा मामला, इसको समझने की कोशिश करेंगे। साथ में rama steel tubes limited जो अब डिफेंस सेक्टर और ग्रीन एनर्जी सेक्टर में इंटर कर चुके हैं, सरकार की तरफ से इनको डबल गिफ्ट मिल सकता है। क्या है वो गिफ्ट, उसको समझने की कोशिश करेंगे। rama steel tubes जो आने वाले समय अपने बड़े विजन के साथ आगे बढ़ रहा है, सरकार की तरफ से भी steel सेक्टर को लेकर कुछ बड़े फैसले लिए जा रहे हैं, जिसका क्या असर होगा rama steel tubes पे वो भी जानेंगे। और क्या इस छोटे से पेनी स्टॉक में हमें निवेश करना चाहिए, क्या ये लॉन्ग टर्म में हमें एक बड़ा मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर हम rama steel tubes limited के आज के कारोबार की बात कर लें तो देख सकते हो कि समय लगभग बारह बजे के आसपास का टाइम है। स्टॉक की शुरुआत आज पॉजिटिव हुई 16.19 पर, क्लोजिंग कल की 15.97 पर थी। इंट्राडे में 16.96 का हाई बना, यानी लगभग 17 तक फिर स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। जो लो है वो 15.50 का, यानी आज इंट्राडे में हमने इसमें कुछ गिरावट भी देखी, लेकिन निचले लेवल से जो आप देख लो कि जान एक खरीदारी शानदार निकल कर आई, उसकी वजह से स्टॉक दौड़ा और भी इस समय 16.80 के आसपास ट्रेड कराए 5.20% की ज़बरदस्त तेजी के साथ। तो बिल्कुल यहाँ पे ज़बरदस्त खरीदारी हो रही है, वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है। अब आप देख सकते हो कि इसी महीने सितंबर में इसने हमें बहुत ज़बरदस्त तेज़ी भी बताई और इसमें फिर करेक्शन भी आया। तीन सितंबर को स्टॉक साढ़े दस के आसपास, आप देख सकते हो स्टॉक दौड़ते हुए नौ सितंबर को साढ़े सत्रह तक पहुंच गया। सिर्फ चार पाँच ट्रेडिंग सेशन में मल्टी बैग रिटर्न दिया। उसके बाद इसमें दो दिन प्रॉफिट बुकिंग आई नौ और दस सितंबर को। अब आप देख सकते हो कि वो स्टॉक जो 14 पे आया था 10 सितंबर को, वो फिर से 17 को टच करता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी अब एक फ्रेश हाई बनती हुई दिखाई दे रही है। इसमें काफ़ी बेहतर प्रदर्शन करता हुआ दिखाई दे रहा है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में आज नंबर दो पे है rama steel tubes limited. तो ज़बरदस्त वॉल्यूम में काम हो रहा है और बड़े फंड हाउस का रुझान बहुत ज़्यादा पॉजिटिव स्टॉक को लेकर। वॉल्यूम देखे तो पिछले एक महीने पहले इसका थर्टीन करोड़ का वॉल्यूम था, फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले ट्वेंटी फाइव करोड़ का वॉल्यूम होता, एट करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ। कल फिफ्टीन करोड़ का वॉल्यूम होता, फाइव करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। आज थर्टीन करोड़ का वॉल्यूम ऑलरेडी साढ़े ग्यारह बजे के आसपास ही हो चुका है। इससे क्लियरली समझ में आ रहा है कि वॉल्यूम कल के मुकाबले भी बढ़ सकता है आज। अब इसके बीच में जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, rama steel tubes limited ने एक्सचेंज को जानकारी दी है उनकी यहाँ पे देखो कि जो मर्जर की प्रक्रिया थी उसको लेकर। तो देख सकते जो अपडेट निकल के आ रही है कि यहाँ पे लेपाक्सी tubes private limited जो सब्सिडीज कंपनी है rama steel tubes limited की, उसका देख सकते हो कि मर्जर होना था, लेकिन अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे उस फैसले को बदला जा रहा है। तो फिलहाल देखो कि एनसीएलटी की तरफ से देख सकते हो कि दस सितंबर 2024 को आदेश पारित किया गया था, ये मर्जर था, इसको विड्रॉल करने के लिए। तो आप देख सकते हो कि वो इस समय कंपनी इसको मर्जर नहीं करना चाहते, वो अभी फ़िलहाल इसके लिए अलग से इसको सब्सिडी रखना चाहते हैं। तो उस आदेश को विड्रॉ किया गया है, उसकी जानकारी एक्सचेंज को दी गई है कि फ़िलहाल ये मर्जर नहीं होगा। तो देख सकते हो कि आने वाले समय कंपनी इसके लिए और कोई बड़े फैसले ले सकती है या कुछ और तरीका अपना सकती है, लेकिन फ़िलहाल कंपनी लेपाक्सी ट्यूब लिमिटेड का मर्जर अपने आप में rama steel में नहीं करने जा रही, इसकी जानकारी एक्सचेंज को दी गई है। यहाँ पे देख सकते हो कि 2016 में ही लेपाक्सी ट्यूब लिमिटेड का जो है अधिग्रहण किया था rama steel tubes limited में, और फिलहाल अगर आप देखें तो इसकी सब्सिडीज कंपनी के तौर पे आने वाले समय में इसके लिए कोई और फैसला किया जाएगा, फिलहाल मर्जर नहीं होगा, उस एप्लीकेशन को विड्रॉ किया गया है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, सरकार स्टील सेक्टर को लेकर कुछ नई पॉलिसी लाने जा रही है डीकार्बनाइजेशन के लिए। तो देख सकते हो सरकार चाहती है कि जो भी पॉल्यूशन होता है स्टील इंडस्ट्रीज के माध्यम से उसको कम किया जाए, इसको लेकर रोड मैप तैयार किया जाए, कुछ एक्शन प्लान बनाए जा रहे हैं, जैसे कि जो स्टील का निर्माण हो वो क्लीन स्टील हो, यानी पोल्यूशन न हो। इसके लिए सरकार ने अब तैयारी शुरू कर दी है, यानी जल्द से जल्द ग्रीन स्टील का निर्माण शुरू होगा। तो इसके लिए सरकार की तरफ से कोशिश की जाएगी, सरकार कुछ इंसेंटिव भी देगी। यहाँ पे देखिए जो इस सेक्टर से संबंधित लोग हैं, इंडस्ट्रीज़ के जो स्टेक होल्डर्स हैं, एक्सपर्ट है, उनके साथ में उनका ओपिनियन लेके यहाँ पे इसका एक रोड मैप तैयार किया जाएगा। इसके लिए सरकार ने तैयारी कर ली है। तो आने वाले समय जितनी स्टील इंडस्ट्री है वो देख सकते हो कि ग्रीन स्टील का निर्माण कर पाए, ग्रीन एनर्जी के माध्यम से वो स्टील का प्रोडक्शन कर पाए, उसकी तैयारी शुरू की गई है। तो देख सकते हो कि यह एक माइलस्टोन अचीवमेंट हो सकता है आने वाले समय, जब पूरा का पूरा स्टील इंडस्ट्रीज़ के माध्यम से पोल्यूशन खत्म हो जाएगा। तो आने वाले समय सरकार की तरफ से कोशिश पूरी है स्टील इंडस्ट्रीज़ को पोल्यूशन मुक्त करने का। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आने वाले समय rama steel भी इसके लिए आगे बढ़ेंगे, सरकार का सपोर्ट मिलेगा ही। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है, ये अभी दो सेक्टर में एंट्री कर चुके हैं, तो यहाँ पे देखो कि सरकार की तरफ से उसका बेनिफिट मिल सकता है। तो यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो डिफेंस सेक्टर में इन्होंने एक नई सब्सिडीज कंपनी का गठन किया है और सरकार की तरफ से डिफेंस सेक्टर को पीएलआई स्कीम का बेनिफिट दिया जा रहा है। यानी ये जो प्रोडक्शन लिंक स्कीम है, इसके तहत देखें तो सरकार इनको काफ़ी ज़्यादा सब्सिडीज प्रोवाइड करती है, जिससे वो डिफेंस सेक्टर में तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा पाए। तो जो छोटी-छोटी जो कंपनियां हैं उनको पीएलआई स्कीम के तहत लिया जा रहा है। तो अब यहाँ पे rama steel tubes के लिए भी एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, अगर ये डिफेंस सेक्टर में अभी एंट्री कर चुके हैं तो इनको पीएलआई स्कीम का बेनिफिट सरकार की तरफ से मिल सकता है। ये एक बड़ा तोहफा हो सकता है rama steel tubes limited के। इसके अलावा जो स्कीमें अब चल रही है जिसमें आप देखें तो सरकार सोलर सेक्टर के लिए भी यहाँ पे पीएलआई स्कीम का बेनिफिट दे रही है और कंपनी अब देखो कि ग्रीन एनर्जी सेक्टर यानी सोलर सेक्टर में भी एंट्री कर चुकी है। तो इसके लिए अब देखें तो जैसे कि पीएम सूर्य घर बिजली मुफ्त योजना बना रही है, सोलर पैनल बनाने के लिए कंपनी आगे बढ़ने जा रही है, उसके लिए स्ट्रक्चर बनाएगी तो उसका फ़ायदा भी होगा। इसके अलावा पीवी मॉड्यूल्स के ऊपर सरकार पीएलआई स्कीम ला रही है, इसका फ़ायदा भी कंपनी उठा सकती है।
तो ये जो स्कीम आ रही है इसमें पी एल I scheme का बेनिफिट पूरा मिल सकता है। तो कंपनी को एक तरह से देखें तो यहाँ पे डबल बेनिफिट मिल सकता है, ये कह सकते हैं कि डबल गिफ्ट कर सरकार की तरफ से आ सकता है। इसके अलावा देखें तो यहाँ पे ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए सरकार ने 100% एफ डी आई को भी छूट दे दी है, यानी अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आ सकता है। और जैसे कि अब आपको पता ही होगा कि यहाँ पे rama steel tubes limited US की कंपनियाँ शेयर खरीद रहे हैं, तो वो अब यहाँ पे निवेश भी कर सकते हैं इसके कंपनी के अंदर। तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस कंपनी के लिए, आने वाले समय बहुत बेहतर प्रदर्शन करता हुआ दिखाई दे सकता है rama steel tubes limited. और कंपनी भले इस समय फंडामेंटली वीक हो, लेकिन इसके जो बिजनेस प्लान है वो काफ़ी शानदार है, जो आने वाले समय इसको बहुत ऊंचाइयों पे लेके जा सकते हैं। अब यहाँ पे हम rama steel tubes limited की परफॉर्मेंस को देखें तो पिछले पाँच सालों में rama steel tubes limited ने 83% का शानदार रिटर्न दिया है। इस दौरान बीएसई मेटल में 28% की तेजी बनी है। स्मॉल कैप में देखें तो 34% की तेजी बनी है। तो विनर आपको rama steel tubes limited दिखाई देगा। थ्री ईयर की बात करें तो rama steel tubes limited ने 74% के आसपास का ज़बरदस्त रिटर्न दिया। इस दौरान बीएसई मेटल में मात्र 15% की तेजी बनी है और स्मॉल कैप 27% दौड़ा है। तो यहाँ पर थ्री ईयर के हिसाब से भी बिल्कुल विनर आपको rama steel tubes limited दिखाई देगा। लेकिन पिछले एक साल में rama steel tubes limited में मात्र 35% की तेजी बनी है। इस दौरान बीएसई मेटल इंडेक्स में 39% की अच्छी तेजी बनी है और स्मॉल कैप तो 54% दौड़ा है। तो यहाँ पे विनर आपको बीएसई स्मॉल कैप दिखाई देगा और लूजर आपको rama steel ट्यूब दिखाई देगा पिछले एक साल के हिसाब से। अगर हम बात करें ले थ्री मंथ की तो rama steel tubes limited ने 36% का अच्छा खासा रिटर्न दिया है। इस दौरान मेटल इंडेक्स में 4% की गिरावट हुई, यानी निगेटिव रहा रिटर्न, और बीएसई स्मॉल कैप में 13% की तेजी बनी है। तो थ्री मंथ के हिसाब से बिल्कुल यहाँ पे विनर आपको फिर से rama steel tubes limited दिखाई देगा। पिछले एक महीने की बात करें तो rama steel tubes limited ने हमें 50% का शानदार रिटर्न दिया है, जबकि इस दौरान बीएसई मेटल में मात्र 2% की तेजी बनी है और बीएसई स्मॉल कैप की बात करें तो यहाँ पे 6% की तेजी है। तो क्लियरली देखो पिछले एक महीने में ज़बरदस्त रिटर्न दिया है rama steel tubes limited ने और ये विनर बना है, जबकि मेटल इंडेक्स में कोई खास तेजी नहीं बनी है। ईयर टू डेट के हिसाब से rama steel tubes limited का जो रिटर्न है वो 38% पॉजिटिव, जो बहुत ही ज़बरदस्त है। मेटल इंडेक्स में 18% की तेजी बनी है और बीएसई स्मॉल कैप भी 33% दौड़ा है। तो यहाँ पर ईयर टू डेट के हिसाब से भी जो विनर है वो बिल्कुल rama steel tubes limited है, काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है। ऐसे में एक अच्छा मौका है इस पेनी स्टॉक में दाव लगाने का, इसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा ही आने वाले इसमें काफ़ी बेहतर रिटर्न दे सकता है। तो निवेश कर सकते हैं लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके, लेकिन पेनी स्टॉक है, लिमिटेड निवेश आपको करना चाहिए, रिस्क बहुत ज़्यादा है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.